बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज का जो ट्रेनिंग सेशन है, ट्रेनिंग सेशन ये Facebook ट्रेनिंग लेसन वन है। आपने यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना कि, कि पिछली जो हमारी वीडियो थी वो भी लेसन वन था, ये भी लेसन वन है, तो ये क्या माजरा। देखें, Digital Marketing में बहुत से प्लेटफॉर्म्स आते हैं, जिस तरह Facebook digital marketing के अंदर आता है, फिर Instagram है, Twitter है, Linkedin है, फिर Digital Marketing के अंदर Google Marketing आती है और YouTube। तो अब Digital Marketing की एक ब्रांच हम पकड़ने लगे हैं जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, वो है Facebook। तो इस पे हम बात करने लगे हैं और जो Facebook की सीरीज़ पे सारी वीडियोस होंगी उसका ये लेसन वन है जो कि इंट्रोडक्शन है। तो इस पे हम बात करेंगे। हमने डिस्कस क्या करना है इस लेसन में। सबसे पहले Facebook page management freelancing services. अगर आपने Digital Marketing सीखनी है तो उसका कोई ना कोई मकसद होगा, और जो अभी स्टार्ट कर रहे हैं ऑनलाइन बिजनेस की वर्ल्ड में अभी आ रहे हैं या ऑनलाइन बिजनेस सॉरी करियर के फील्ड में अभी आ रहे हैं, तो उनका मकसद होगा फ्रीलांसिंग सर्विसेज वो शुरू करें Digital Marketing सीख के। तो वो मैं एक्सप्लेन करूंगा कि आप कैसे कर सकते हो। ये बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है, स्किल है जिसको आप आसानी से एक्सपेंड कर सकते हैं। नेक्स्ट हम ये देखेंगे how to create a Facebook page. मैंने बताया था कि Facebook पे marketing करने के लिए आपको Facebook पेज चाहिए होता है। आप अपनी प्रोफाइल से marketing नहीं कर सकते या एडवर्टाइज नहीं कर सकते। नेक्स्ट हम सीखेंगे how Facebook makes money. This is really important. ये आपको समझ होनी चाहिए कि Facebook असल में मार्क ज़करबर्ग जो है वो दुनिया का मेरे ख्याल में यंगेस्ट बिलियनियर है, तो वो ऐसे किस तरह बना, यानी Facebook कैसे पैसे कमाता है? वो तो आपके लिए फ्री है, फ्री प्रोफाइल बनाते हो, दोस्त बना सकते हो, लेकिन वो पैसे कैसे कमाता है ये आपको जब समझ आएगी तो आपको फिर नेक्स्ट जो पॉइंट है फेसबुक एड टाइप्स, कि एड्स कितने किस्म के होते हैं, एडवर्टाइजिंग कितने किस्म की होती है। तो सबसे पहले जो पहला पॉइंट है हमारा Facebook page management freelancing services, यानी आप फ्रीलांसिंग सर्विसेज कैसे शुरू कर सकते हो फाइवर पे, अपवर्क पे या बाकी प्लेटफॉर्म पे। तो मैं अगर फाइवर पे जाऊं, ये फाइवर मैंने खोला, इसमें आप देखें कि अगर मैं सर्च करूं Facebook, जो मैंने अभी किया था, Facebook पेज सिर्फ इतना सर्च करूं तो Facebook पेज पे बहुत से लोग सर्विसेज ऑफर कर रहे हैं, छः हज़ार पाँच सौ दो सर्विसेज अवेलेबल। तो ये पहले देखते हैं, I will give you a shout out on my Facebook follower. No, that's not the right. I will run, नहीं, I create ads, I will set up impressive.
Facebook बिजनेस पेज, तो ये एक बिजनेस पेज की सर्विस है। I will create a Facebook, तो ये एक सर्विस है, एक सौ अट्ठाईस इनको ऑर्डर मिले हैं। इसको मैं खोलता हूँ तो आप चेक करें कि ये इंटरेस्टिंग है। इंटरेस्टिंग किस हिसाब से है कि ये सर्विस ऑफर करें, मैं आपका Facebook पेज बनाऊंगा, जो अपने मैं तीन साल के बच्चे को समझाऊं तो वो भी बड़े आसानी से बना सकता है। एनीवे, लेकिन बिज़नेस के लोग हैं, बहुत से लोग होते हैं उनको ये बेसिक्स भी नहीं पता होती, तो वो पैसे पे करते हैं। तो इनके ज़रा चेक करते हैं। तीन पैकेजेस हैं जी। पहला जो बेसिक पैकेज है दस डॉलर चार्ज कर रहे हैं, वो पेज बनाएंगे। एक्शन प्लान, एक्शन प्लान ये है कि वो कोई एक पेपर सा पकड़ा देंगे एंड में, आखिर में उनको कि इसको अब आगे आपने कैसे लेके चलना। स्टैंडर्ड जो है वो चालीस डॉलर का है, उसमें पेज सेटअप भी है, एडिशनल प्लेटफॉर्म भी है, एक्शन प्लान है, सारी बकवास है, यानी बहुत आसान है Facebook पेज बनाना, जो मैं अभी आपको दो मिनट में बना के दिखाऊंगा। बाकी चीज़ें ऐड करना वो बहुत सिंपल है। प्रीमियम जो पैकेज है जी वो नाइन्टी डॉलर का है। Page setup, analytics, tracking setup, web integration, additional platforms, action plan, blah de blah de blah. तो ये नीचे इन्होंने डिटेल भी लिखी हुई है। आप भी आसानी से ये जो मैं अभी ट्रेनिंग करवाने लगा हूँ, इसके ज़रिए आप ये सारा काम कर सकते हो, फ्रीलांसिंग कर सकते हो। इसी तरह की ऑफ़र आप फाइवर पे और बाकी प्लेटफॉर्म पे दे सकते हो। लेकिन इसका फ़ायदा क्या है? फ़ायदा ये है कि जो लोग पेज बनवाते हैं अपना Facebook पे, उन्होंने अल्टीमेटली उसको बूस्ट करवाना होता है, एडवर्टाइज़ करवाना होता है, और उनको अगर पेज बनाना नहीं आता या उनके पास पेज बनाने का टाइम नहीं है, तो फिर ज़ाहिर सी बात है उनको एडवर्टाइज़ भी किसी से करवाना है। तो अगर आपसे पेज बनवाएंगे तो बहुत ज़्यादा चांस है कि वो आपसे ही फिर उसकी मैनेजमेंट, एक होती है पेज मैनेजमेंट, मैनेजमेंट क्या है जी कि रोज़ की दो तीन पोस्टें लगानी है, इंगेजमेंट जो हो, लोगों के क्वेश्चन जो हैं वो आंसर करने हैं। फिर नेक्स्ट आता है कि उसको marketing, अपने उसको बूस्ट करना। तो एक छोटी सी ऑफ़र से आप एक अपना पूरा करियर शुरू कर सकते हो। इसमें फ़ायदा ये है कि एक दफ़ा आपका कोई ख़रीद ले तो उसको फिर आप बाद में पूछोगे आपको लाइक्स चाहिए तो मैं वो कर सकता हूँ, एडवर्टाइज़ कर सकता हूँ, आपके पेज को मैनेज कर सकता हूँ वगैरह वगैरह। तो आप बहुत सी सर्विसेज अप सेल कर सकते हो। तो एक छोटा सा ऑर्डर दस डॉलर का बड़ी आसानी से सौ डॉलर, दो सौ डॉलर, पाँच सौ डॉलर बन सकता है, या एक पक्का करियर बन सकता है। हो सकता है वो आपको कहे कि परमानेंटली मेरे पेज को मैनेज करो। So this is important freelancing services जो Facebook पेज क्रिएशन और मैनेजमेंट में बहुत इंपॉर्टेंट हैं। अब नेक्स्ट हमने जो बात करनी थी वो थी कि how to create a Facebook page, how Facebook makes money. मैं इन दोनों को इकट्ठा डिस्कस कर लेता हूँ। पहले ये बात करते हैं जी Facebook पैसे कैसे बनाता है। तो मैं अपने Facebook के पेज पे जाता हूँ या प्रोफाइल पे जाता हूँ, सॉरी। तो यहाँ आप फ्री में प्रोफाइल बनाते हो। Facebook इस वक्त दुनिया का जो सबसे बड़ा सोशल नेटवर्क है। सोशल नेटवर्क क्या मतलब, यानी दो बिलियन से ज़्यादा लोग Facebook पर रजिस्टर्ड हैं, उसको डेली इस्तेमाल करते हैं। तो आपको ये फ्री में सर्विस दे रहा है, कोई भी यहाँ जाके अपनी प्रोफाइल बना सकता है। बहुत से लोग, आपकी लाजमी एक प्रोफाइल होगी, आपको फ्री दे रहा है, लेकिन ये आपकी नवाजिश आप पे क्यों की जा रही है? वो इसलिए की जा रही है कि मेरे जैसे लोग जो बिजनेसमैन हैं, जिनके बिजनेसेस हैं या ऑनलाइन चीज़ें बेचते हैं, वो टारगेट करते हैं आपको। यानी मैं अगर थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करूं तो अभी थोड़ी देर में ये देखें, ये आउट ब्रेन इन्होंने स्पॉन्सर किया हुआ है, यानी इन्होंने Facebook को पैसे दिए हैं कि ये मेरा ऐड दिखाओ मेरे जैसे लोगों को, ठीक है। तो अब ये पैसे दे रहे हैं Facebook को, Facebook ठीक ठाक पैसे कमा रहा है, बिलियंस, उसमें से कुछ जो है वो आ, क्या कहते हैं, समटाइम्स पेज मोनेटाइज होते हैं, उनको भी देता है। But anyway that's a different topic. लेकिन इस तरह Facebook पैसे कमा रहा है, इसीलिए जिस तरह आपके चैनल्स हैं, टीवी चैनल्स हैं पाकिस्तान में, जो प्राइवेट चैनल्स हैं वो फ्री में हैं, आप केबल पे उनको देख सकते हो। तो वो फ्री में आपको क्यों ज़बरदस्त से न्यूज़ चैनल्स हैं और फिल्म्स और सब कुछ ड्रामे दिखाते हैं? वो इसे दिखाते हैं कि उस पर एड्स आते हैं और एड्स को देख के आप जाके चीज़ें ख़रीदते हो बाहर। तो सिमिलर अप्रोच here कि Facebook एडवर्टाइजर्स को मौका देता है कि एडवर्टाइज करके बंदों को टारगेट करें। So this is how Facebook makes money, this is important point, ठीक है। क्योंकि अगली जो मैं एड टाइप्स जब डिस्कस करूँगा तो इसमें ये बात ज़रूरी है कि Facebook पैसे कमाता है और Facebook को क्या क्या चीज़ें पसंद हैं। अब जी हमने बनाना है एक पेज, तो बहुत आसान है, आप सबका एक पेज होना चाहिए। डिपेंड करता है, अगर आपने फ़र्ज़ करें एक तो ये सीखने के लिए अगर आपने फ्रीलांसिंग सर्विसेज देनी है तो उसके लिए आप कर सकते हो, लेकिन उसके अलावा भी आपने अपना कोई बिज़नेस चलाना है, कुछ करना तो उसके लिए भी ये बहुत ज़रूरी है। फिर अपने मुताबिक अपने नाम से पेज बनाएं या अपने बिज़नेस के मुताबिक कपड़ों की या आपकी कोई ऑनलाइन स्टोर है या जो भी स्टोर है उसके नाम से आप बना सकते हो। तो एनीवे जो पेज बनाना है वो बहुत आसान है। तो मैं अगर यहाँ चेक करूँ कि वेयर are the pages, ये पेजेस पे मैंने क्लिक किया लेफ़्ट साइड पे, तो यहाँ मेरे सारे पेजेस आ जाएंगे। बहुत ज़्यादा हमारे पेजेस हैं सिर्फ एक एक प्रोफाइल से और हमारी डिफरेंट प्रोफाइल्स हैं। तो ये और पेजेस यहाँ जो आपके पेजेस हैं वो आएंगे और ये टॉप पे लिखा हुआ है क्रिएट पेज, मैं इस पर क्लिक करता हूँ। तो मैं जल्दी से ये करना है, तो ये मुझसे पूछेगा आपने बिज़नेस और ब्रांड का पेज बनाना है, कम्युनिटी और पब्लिक फिगर, क्या फ़र्क है इसमें? बिज़नेस का हो गया जो अगर आपका प्रॉपर्टी का बिज़नेस है, अगर आप, आपकी ऑनलाइन शॉप है, अगर आपका अकेडमी है, आपका इंस्टीट्यूट है वगैरह वगैरह, उसके नाम से अगर आपने बनाना है तो फिर आप ये वाला चूज़ करेंगे। अगर आपने अपने नाम से बनाना है, पब्लिक फिगर, मोटिवेशनल फिगर हैं, तो फिर आप इस नाम से बनाएंगे, ठीक है। तो वो आप उसमें से कोई भी चीज़ आप चूज़ कर सकते हैं। तो फ़र्ज़ करें जी हम बनाते हैं, हमने प्रॉपर्टी का एक बिज़नेस है हमारा लाहौर में और हम वो बनाने लगे हैं। तो मैं क्या करूँगा, लाहौर प्रॉपर्टी सर्विसेज, ठीक है। कैटेगरी क्या है जी? प्रॉपर्टी का मुझे नहीं पता कि प्रॉपर्टी मैनेजमेंट कंपनी आ गया, ठीक है। यानी वो किस, क्या बिजनेस, किस स्ट्रीट वगैरह वो लिखना ज़रूरी नहीं है। उप्स, नहीं ये कह रहा है कि स्ट्रीट लिखो। एनीवे मैं कोई रैंडम सा फ़िलहाल यहाँ पे लिख दूँगा। तो जब मैं कंटिन्यू करूँगा, ये मैंने थोड़ी सी डिटेल इसमें डाली हैं, तो ये नेक्स्ट ऑप्शन आ जाएगा कि कुछ मज़ीद डिटेल्स आपसे मांगेगा। I don't know system क्यों स्लो है। आ, तो ये पेज बन गया। अब वो मुझे कह रहा है कि दो तस्वीरें होती हैं, एक तस्वीर प्रोफाइल पिक्चर होती है, एक पीछे जो डिस्प्ले पे होती है वो होती है। वो अपलोड अपलोड करना चाहे, मैं स्किप करने लगा हूँ फ़िलहाल। मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि उसके बगैर पेज कैसे लगता है। और ये अब कवर फ़ोटो जो पिछला बड़ा फ़ोटो होता है वो उसका पूछ रहा है, मैं स्किप करने लगा हूँ, ये not now. और ये पेज बन गया जी हमारा। इतनी सी बात है, इसको पेज बनाना कहते हैं। अब आप क्या कर सकते हैं जी, आप ओबियसली आप फ़ोटो लगा सकते हैं। ये प्रोफाइल फ़ोटो है, सॉरी ये पोस्ट इसने लगा दी, सॉरी कवर फ़ोटो। अच्छा, कवर फ़ोटो जो होता है इसकी एक सर्टन डायमेंशंस होती हैं, और डायमेंशंस Facebook का मसला ये है कि ये मेरा डेस्कटॉप है, इसके डायमेंशन डिफरेंट हैं और मोबाइल की डायमेंशंस डिफरेंट होती हैं, ठीक है। तो आपने इसका ख्याल रखना। लेकिन अगर आपने कवर फ़ोटोज़ बनाने हैं क्लाइंट के लिए या अपने पेज के लिए ख़ुद, तो बड़ी आसान चीज़ है। आप कैनवा पे जाएं, कैनवा डॉट कॉम, वहाँ जाके आप अपना अकाउंट बनाओ फ्री में। और अगर मैं यहाँ जाके सर्च करूँ, ये ऑप्शन है, यहाँ मैं सर्च करूँ Facebook, तो यहाँ ख़ुद ही कवर आ गया, कवर फ़ोटो। तो ये ब्लैंक आ गया और यहाँ बेशुमार स्टाइल्स पड़े हैं जिनको आप पकड़ के उठा के इस्तेमाल कर सकते हैं। ए, मैं चेक करता हूँ, एनीवे जो भी आप पिक करें तो ये आपके सामने ये एडिटर खुलेगा, इसमें आप अपना राइटिंग कर सकते हैं, सब कुछ चेंज कर सकते हैं। ज़्यादा बेहतर ये है कि आप प्रॉपर्टी से, फ़र्ज़ करें अगर आपका प्रॉपर्टी का बिज़नेस है तो वो करेंगे, अगर आप अपना पेज बनाया है तो वो करेंगे, उसके हिसाब से करेंगे। तो प्रॉपर्टी का फ़िलहाल मुझे नज़र नहीं आ रहा, but there are pages you can quite easily do that. मैं अभी कुछ नहीं करूँगा, मैं इसी को डाउनलोड करने लगा हूँ। फ़र्ज़ करें मैंने जो चेंज करनी थी वो चेंज हो गई, तो इसी को डाउनलोड करूँगा, बल्कि मैं ये भी नहीं करूँगा, मैं अपने कंप्यूटर से करूँगा। सो it's so simple. पर आपने क्या करना, जब ये पेज बनाना कोशिश करें जो आपकी लिखाई है और ये मेन पेज है वो दरमियान में हो और गैप हो टॉप से भी नीचे से भी, इसी तरह साइड से भी गैप हो, क्योंकि मोबाइल पे कई दफ़ा ये कट जाता है, उसकी डायमेंशंस डिफरेंट होती हैं, डेस्कटॉप पे डिफरेंट होती हैं।
तो मैं अपने अगर पेज पे जाऊँ, ऐड कवर, मैं फ़ोटोज़ में से चूज़ कर सकता हूँ। मैं अपलोड करूँगा क्योंकि ये नया पेज है। सॉरी, आप बाय the way यहाँ वीडियोस भी लगा सकते हो। मैं अपलोड करूँगा, मैंने क्योंकि यहाँ वो ज़्यादा टाइम नहीं लगाना, कोई रैंडम सा फ़ोटो उठा के मैंने वो लगा देना। Anyway this is the photo. तो वो डायमेंशंस, क्योंकि मैंने एक रैंडम फ़ोटो किया है तो ये सही नहीं आएंगे डायमेंशन। जैसे आप देख रहे हैं ये ऊपर से कवर है सारा और नीचे से भी कवर है। तो आपने कैनवा पे जाके बनाना, और जैसा मैंने बताया था कि कोशिश करनी है लिखाई दरमियान में हो, ऊपर से और नीचे से भी गैप हो। इसी तरह यहाँ अगर मैं क्लिक करूँ तो मैं फ़ोटो ऐड कर सकता हूँ यहाँ पे। फ़र्ज़ करें मैं ये कर देता हूँ, तो आप इसको सेट कर सकते हैं, सेव। आपका ज़ाहिर है प्रॉपर्टी का बिजनेस है तो आपकी प्रोफाइल फ़ोटो भी वो प्रॉपर्टी से रिलेटेड होगी, और इसी तरह आपका जो कवर है वो भी। अब ये पेज कंप्लीट हो गया जी, इसमें आ, हमारा कवर भी आ गया, इसमें हमारी प्रोफाइल पिक्चर भी आ गया, और this is ready. Obviously आपका जो शुरू में पेज होगा उस पर कोई फॉलोअर्स नहीं होंगे, उसको किसी ने लाइक नहीं किया हुआ होगा, ठीक है। आप प्रोफाइल पे अपने फ्रेंड्स बनाते हो, लेकिन आपके पेज पे आप फ्रेंड्स नहीं बनाते, लोग इसको लाइक करते हैं या फॉलो करते हैं, ठीक है। तो लाइक करने का एक आसान तरीका ये होता है कि आप अपने फ्रेंड्स को इनवाइट कर सकते हो। तो आप फ्रेंड्स को इनवाइट कर सकते हो, फिर और आप इसको एडवर्टाइज़ करके उसमें बूस्टिंग कर सकते हो। तो पहले यहाँ मैंने सिर्फ ये बताना था कि आप पेज कैसे बनाते हैं। इसी तरह आपके जो साइट पे ये सारी चीज़ें हैं, सेटिंग्स में जाके ये कौन सी टैब शो होनी है वो कर सकते हो। फिर यहाँ बटन होता है नीचे, वो आप ऐड कर सकते हो अपने YouTube का। फॉर एग्जांपल आप लिंक लगा सकते हो, अगर आपको सब्सक्राइबर्स चाहिए जो विज़िट करेंगे, कुछ उसमें से आपके YouTube के चैनल पे जा सकते हैं। तो इसी को वो कस्टमाइजेशन कह रहे हैं, जब डिफरेंट सर्विसेज ऑफर कर रहे हैं ना फाइवर पे, तो ये इन चीज़ों की बातें कर रहा है, जो कि बड़ी आसानी से आप सीख सकते हो। आप कोई भी Facebook की पेज की कोई वीडियो देखें, आपको सारी समझ आ जाएगी। मैं यहाँ पे बात करना चाह रहा हूँ डिफरेंट टाइप्स के एड्स जो होते हैं। एड्स क्या होता है, जो सबसे सिंपल टाइप का ऐड है वो है page boosting, sorry post boosting. वो बिल्कुल सिंपल है। सिंपल क्या है, मैं अपने दूसरे पेज पे जाके समझाता हूँ कि ये मेरा एक पेज है, ठीक है, ये मेरा मेन पेज है। यहाँ मैं जो भी पोस्ट लगाता हूँ, मैं अपनी पोस्ट को बूस्ट कर सकता हूँ। बूस्ट करने का क्या मतलब है, एक मैं और बात बता दूं, मैंने पहले समझाया था आपको कि Facebook पैसे कैसे कमाता है। अब ये ज़रा चेक करें, एक लाख आठ हज़ार मेरे फॉलोअर्स हैं, ये मैंने एक पोस्ट लगाई है। अब लोगों को बहुत होता है जी लाइक्स कितने हैं, फॉलोअर्स कितने हैं वगैरह वगैरह, लेकिन यहाँ कहानी चेक करें, ये मैंने एक पोस्ट लगाई है और सिर्फ चौबीस इंगेजमेंट हुई हैं। छः बंदों ने लाइक किया या जो भी किया है, तीन बंदों ने शेयर किया है, कुछ बंदों ने क्लिक किया होगा। लेकिन आप कहेंगे कि ये इतनी कम कम इंगेजमेंट क्यों है? ये इसलिए है कि Facebook ने दिखाया ही सिर्फ, ये नोट करें, दो सौ साठ लोगों को दिखाया। अगर वो दिखाते मेरे तमाम एक लाख और आठ हज़ार फॉलोअर्स को, तो इसके हज़ारों लाइक्स होते। अब ऑब्वियसली <clears throat> क्योंकि मैंने रात को किया, पाकिस्तान में बहुत लेट था, तो कुछ लोग अभी सुबह इसको उठ के देखेंगे तो इसको और भी लाइक करेंगे, लेकिन फिर भी ये ज़्यादा से ज़्यादा हज़ार पाँच सौ लोगों को दिखाएगा। वो क्यों? वो इसलिए कि ये मुझे चाहता है कि मैं इसको बूस्ट करूं, इसके लाइक्स बढ़वाऊं, इसकी इंगेजमेंट बढ़वाऊं। वो कैसे? और ये सामने ऑप्शन भी उन्होंने लगाया हुआ है कि बूस्ट पोस्ट। तो इसको अगर मैं क्लिक करूं तो ये बूस्ट हो जाएगा। फिर मुझे ऑप्शन देगा कि बूस्ट करने का क्या मतलब होता है कि आपके लाइक्स बढ़वाने हैं, एक दो चीज़ें हैं जो उसमें हो सकती हैं, ठीक है। तो ये पहली टाइप है जो बूस्टिंग होती है, या एक और होता है प्रमोशन। प्रमोशन क्या होता है? ये नीचे लेफ्ट साइड पे ऑप्शन देखें, प्रमोट। ये क्या करेगा, इस पे अगर मैं क्लिक करूं तो ये मेरा पेज जो है उसको बूस्ट करेगा, यानी उसको उसके लाइक्स बढ़ाएगा। तो यहाँ से आप करते हो, ये बिल्कुल नहीं मुश्किल। नेक्स्ट वीडियो में मैं इसी बूस्टिंग और प्रमोशन पे बात करूँगा। लेकिन ये पहला टाइप का ऐड है जो मैं आपको बता रहा था कि एडवर्टाइजिंग की किस्में कितनी होती हैं Facebook पे। अच्छा, ये पहला हो गया बूस्टिंग का, जो सबसे आसान है, और यही आपको आ जाए तो आप पूरा इसकी बेस पे एक बिजनेस खड़ा कर सकते हो अपना। दूसरी जो किस्म होती है, अगर मैं दोबारा जाऊं अपनी मेन प्रोफाइल पर या फीड पर, तो एक तो ये हो गया बूस्टिंग जो भी होती है Facebook पे, वो उसका मकसद ये होता है कि आपने ट्रैफिक Facebook पे ही रखनी है। अब Facebook, याद है मैंने बताया था कि पैसे कैसे कमाता है, लोग एडवर्टाइज करते हैं। तो जितनी ज़्यादा देर लोग Facebook को इस्तेमाल करेंगे, Facebook की ऐप पर ही रहेंगे, उतना ज़्यादा Facebook को पैसे बनाने का मौका मिलेगा। तो जब आप बूस्ट करते हो, ज़्यादातर बूस्ट करने का मकसद ये होता है कि आपकी प्रोफाइल से एंगेजमेंट लोगों की हो, लाइक करें, अगर वीडियो है वीडियो देखें, ठीक है। तो वो Facebook पे ही रहते हैं, वो चीज़ Facebook को पसंद है, और इस तरह की बूस्टिंग या एडवर्टाइजिंग बहुत सस्ती होती है। दूसरी किस्म की जो एडवर्टाइजिंग है वो इस तरह की है, जिसमें ये टबूला मुझे एक ऐड नज़र आ रहा है अपनी प्रोफाइल, अपनी न्यूज़ फीड पर। यहाँ क्या चक्कर है कि मैं अगर इस पर क्लिक करूँ तो मैं चला जाऊँगा उनकी वेबसाइट्स पे, यानी Facebook को मैंने छोड़ दिया, उनकी वेबसाइट पे आ गया।
इस किस्म के एड्स महंगे होते हैं। महंगे क्यों होते हैं? क्योंकि हमने Facebook को छोड़ा, एक और वेबसाइट पे चले गए, हम यहाँ बिज़ी हो जाएंगे, ठीक है, यहाँ उनकी वीडियोस देखेंगे या उनको पढ़ेंगे, उनकी चीज़ें ख़रीदेंगे वगैरह वगैरह। तो Facebook से हट के इसलिए ये ज़्यादा महंगा होता है। तो बेसिकली दो किस्म के एड्स हैं, उनमें हर किस्म में फिर मुख्तलिफ कैटेगरीज हैं, वो मैं अभी डिटेल में जाऊंगा जब हम नेक्स्ट एड्स सीखेंगे। लेकिन बेसिकली दो तरह के एड्स हैं। एक वो जो आप अपनी चीज़ें बूस्ट करते हो, वीडियो पोस्ट वगैरह या पेज को लाइक करवाते हो, लेकिन लोग आपकी सॉरी लोग Facebook पर ही रहते हैं, ठीक है, इसको बूस्टिंग कहते हैं। वो सस्ते होते हैं ऐड, जिसमें आप लिंक्स लगाते हो, उस पर क्लिक करके लोग आपकी वेबसाइट पे जाते हैं चीज़ें ख़रीदने के लिए, या आपके YouTube पे चैनल पे जाते हैं, तो वो आप Facebook से लोग उठा के ट्रैफिक लेके जा रहे हो अपनी वेबसाइट पर या अपने चैनल पर। तो ये दूसरे किस्म के एड्स होते हैं ट्रैफिक वाले, और ये महंगे होते हैं ज़्यादातर, ठीक है। तो ये मेन दो किस्में हैं। मैं इसको कॉम्प्लिकेटेड नहीं करना चाहता आपके लिए, इसको बिल्कुल आसान रखना चाहता हूँ। Facebook का जो हमने पेज बनाया, मैं इस पर बात करूँगा नेक्स्ट, और एडवर्टाइज सॉरी जो बेसिक एडवर्टाइजमेंट है उसकी, यानी बूस्ट कैसे करते हैं, वो आपको अगले लेसन में सिखाएंगे। होपफुली आपको समझ आई। दोबारा देखें वीडियो, लेकिन बहुत बेसिक चीज़ें हैं ये ये अभी स्टार्ट है, अभी हमने बड़ी कॉम्प्लेक्स चीज़ें आगे सीखनी है, लिहाजा तैयार रहें। Thank you very much, take care, अल्लाह हाफिज़।